सेविका सहायिका तथा मिनी बहनों का आज के आंगनबाड़ी वीडियो में स्वागत है। तो बहनों, आज का वीडियो पूरा आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपके मानदेय से जुड़ी कुछ मुख्य खबरें हैं, खास तौर से उत्तर प्रदेश की बहनों के लिए। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा मोबाइल वितरित के बारे में आपको बता देते हैं कि 1913 संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों में मोबाइल वितरण किया जाना है। हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पे कि परियोजना का नाम आप देख सकती हैं, यहाँ पे कुल कितने आंगनबाड़ी केंद्र हैं और यहाँ पर मोबाइल वितरण की संख्या भी है। लेकिन हम आपको एक चीज़ बता दें कि इसकी वजह से जो भी मोबाइल वितरण आंगनबाड़ी केंद्रों में हुए हैं, वह सब के सब खराब निकल गए हैं। जी हाँ, सौ प्रतिशत जो मोबाइल हैं वो सौ प्रतिशत खराब संख्या निकली है मोबाइलों की। मतलब जितने मोबाइल आंगनबाड़ी बहनों को दिया गया है वह सब के सब खराब हो चुके हैं, जिसकी शिकायत भी परियोजना अधिकारी और पर्यवेक्षकों से की गई है। मतलब आंगनबाड़ी बहनों के लिए को पता नहीं क्या समझ के रखा गया है कि एक अच्छी मोबाइल भी ये नहीं दे सकते, जबकि जानते हैं कि महिला बाल विकास का 80 परसेंट जो काम है वह ऑनलाइन है, जो कि संपर्क ऐप और पोषण ट्रैकर में दैनिक रूप से होता है। तो फिर आखिर मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा इतना कार्बन मोबाइल क्यों दिया गया? एक ख़राब कार्बन कॉपी का मोबाइल दिया गया, जिसकी वजह से पूरा मोबाइल ख़राब हो गया है और मोबाइल को भी सौंप दिया गया है जहां से मोबाइल आया था, जहां से बटे थे, जहां पे परियोजना कार्यालय है, वहां पे इस चीज़ को लौटा भी दिया गया है। तो आपके मोबाइल की कंडीशन उम्मीद करते हैं हम सही होगी। तो अब मानदेय की भी बात करेंगे हम यहाँ पे। उत्तर प्रदेश महिला एवं बाल विकास शासन आदेशानुसार अब बहनों का मानदेय भी दोगुना किया जाएगा। जी हाँ, जिस प्रकार से मध्य प्रदेश में चुनाव चालू हो चुके हैं, तो उत्तर प्रदेश के महिला बाल विकास शासन ने यह आदेश दिया है कि उनका मानदेय दोगुना किया जाएगा। बात करेंगे बहनों उत्तर प्रदेश शासन की, जहां के महिला बाल विकास के शासन के द्वारा यह आदेश दे दिया जा चुका है कि आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय अब दोगुना होगा। जी हां, उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से बोल दिया गया है कि बहनों का मानदेय दुगना होगा, क्योंकि मध्य प्रदेश में आपको पता है कि चुनाव चालू हो चुके हैं, जिसके तहत महिला बाल विकास शासना आदेश है उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से कि जो भी आंगनबाड़ी बहनें हैं उनके मानदेय को आप डबल तो कर ही सकते हैं। आपको हम बता दें कि मात्र नौ हज़ार रुपये का जो मानदेय है वह इस समय उत्तर प्रदेश में मिल रहा है। तेरह हज़ार रुपये का जो मानदेय है वह मध्य प्रदेश में है। और जगहों पे तो और भी कम हालत है, जो कि आपको पता है कि इस महंगाई के दौर पे नहीं कुछ भी गुजारा होने वाला है आंगनबाड़ी बहनों का। तो सरकार ने जो यह आदेश दिया है कि दोगुना किया जाएगा, तो क्या यह चुनाव के पहले ही कर दिया जाएगा, इसके बारे में हम देखेंगे। तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा बहनों। चैनल पर जो भाई बहन नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें।
अब देखिए बहनों कि कौन सा आदेश दिया गया है, इस आदेश को हम देखेंगे। आंगनबाड़ी न्यूनतम वेतन लागू करने बाबत, मतलब एक न्यूनतम वेतन जो है आंगनबाड़ी बहनों का वह लगाने की जो है कि आदेश दे दिया गया है महिला बाल विकास की तरफ से। तो उत्तर प्रदेश राज्यपाल आदेश अनुसार आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय को दोगुना करना की बात की जा रही है। इस समय कई जिलों में जहां पे मात्र तेरह हज़ार का मानदेय है, जो कि इस महंगाई के हिसाब से बहुत ही कम है बहनों। आज की महंगाई में तेरह हज़ार में कुछ नहीं होने वाला। तो कई ज़िले हैं जहां पे मात्र तेरह हज़ार है, नौ हज़ार से तेरह हज़ार तक मानदेय है। आंगनबाड़ी बहनों का हर जगह अलग अलग मानदेय आ रहा है, जो कि सबसे बड़ी परेशानी है। एक कोई फिक्स्ड मानदेय नहीं है कि जो किसी का हर कार्यकर्ता के खाते में जाए। तो उस चीज़ को बढ़ा के पच्चीस हज़ार लाग मानदेय लागू करने की बात चल रही है। तो आदेश में यह कहा गया है, आदेश में बहनों हम आपको बता दें कि सरकार का जो आदेश है उसमें कहीं भी यह नहीं कहा गया है कि हम आंगनबाड़ी बहनों का मानदेय बढ़ा के पच्चीस हज़ार करेंगे। शासन का यह आदेश है कि जो भी मानदेय अभी बहनों को मिल रहा है उस चीज़ को बढ़ा के वो दोगुना करेंगे। मतलब कि अगर किसी बहन के खाते में नौ हज़ार उसका मानदेय आता है तो उस चीज़ को वो अठारह हज़ार करेंगे। और बाकी यहाँ पे बात तो यही की जा रही है कि पच्चीस हज़ार ही जो है कि मानदेय किया जाए। तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा इस वर्ष में कई बार प्रदर्शन और आंदोलन करने की वजह से ही यह फैसला लिया गया है। चुनाव में भी सरकार रिस्क नहीं लेगी, लेकिन आदेश करने से नहीं होता जब तक उस चीज़ का पालन न हो। सरकार के बड़े बड़े भाषण होते हैं, दावे होते हैं बहनों आपको पता है, लेकिन जब तक उस आदेश का पालन न हो आंगनबाड़ी बहनों के खाते में जब तक बढ़ा हुआ मानदेय का पैसा या दोगुना पैसा या जो पच्चीस हज़ार मानदेय है जब तक वह नहीं आएगा तब तक हमारी बहनें इस चीज़ पे भरोसा नहीं करेंगी और ना ही किसी शासन पे भरोसा करने वाली हैं। बहनों हम बता दें कि आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय को बढ़ाने में एक विडंबना हालांकि और रहती है, क्योंकि आपको पता है कि पक्ष और विपक्ष दो पार्टियां होती हैं हमेशा। तो शासन का जो एक पक्ष है उसको बढ़ाने की फिराक में रहता है, तो दूसरा जो पक्ष है वह मानदेय बढ़ाने के पक्ष में नहीं है। तो यह सबसे बड़ी विडंबना रहती है बहनों कि अगर पक्ष विपक्ष हैं, अगर वह लोग भी साथ दें कि आंगनबाड़ी बहनें इतना मेहनत करती हैं और मात्र नौ हज़ार से तेरह हज़ार की ही सैलरी उनको मिल रही है, जो कि इस महंगाई के अनुसार बहुत ही कम है। तो अगर पक्ष वाले और विपक्ष वाले दोनों लोग मिल के जब यह चीज़ पे सहमति जताएंगे तब आपका पच्चीस हज़ार मानदेय हो पाएगा। लेकिन किसी एक पक्ष के ही सिर्फ कहने से ये रहता है कि शायद इनको वोट बैंक चाहिए, जिसकी वजह से ये उनका मानदेय बढ़ाने में है। क्योंकि आपको पता है कि आंगनबाड़ी महिलाओं का भी वोट बैंक में काफ़ी बड़ा योगदान है और उनकी संख्या भी इस हिसाब से बहुत ज़्यादा है और वो जानते हैं कि इनका वोट हमारे लिए कितना महत्व रखता है किसी भी सरकार या पार्टी के लिए।
तो इस वजह से एक पक्ष मानदेय बढ़ाना चाहता है और दूसरा पक्ष नहीं बढ़ाना चाहता है। अब इस पे राज्यपाल क्या अपना आदेश ये कौन सी निष्कर्ष निकालेंगे, यह भी हम आपको आगे बताएंगे। हमने एक कटआउट भी बहनों आपको एक बार दिखाया था, जिसमें हमने बताया था कि आंगनबाड़ी वर्करों का जो है कि मानदेय नहीं बढ़ाएगी सरकार, ये और कोई नहीं, बाल विकास और पुष्टाहार जो मंत्री हैं बेबी रानी मौर्य ने उत्तर प्रदेश से, उन्होंने ही बोला था कि आगे सरकार पैसे बढ़ाने के किसी मूड में नहीं है या फिर सरकार अभी आंगनबाड़ी वर्करों का मानदेय नहीं बढ़ाएगी, क्योंकि उन्होंने पिछले साल ही बढ़ाया है। अब हम आपको बता दें कि 1500 के बढ़ाने से क्या होता है, 1500 बढ़ जाने से कोई मानदेय नहीं होता है, तो 1500 बढ़ाने का कोई मतलब नहीं है। तो लेकिन अब सरकार ने, ने चुनाव के टाइम पे सीधे सीधे बोल दिया है कि मानदेय को दोगुना किया जाएगा। तो बहनों देखना यह है कि मानदेय को क्या सरकार दोगुना करेगी या नहीं करेगी, तो इसको भी हम आगे की वीडियो में कवर करेंगे। तब तक आप कमेंट करके आप अपने सवाल भी पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा बहनों, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा WhatsApp group, Anganwadi group, WhatsApp status इत्यादि जगहों पर शेयर कर दीजिए। तो बहनों इसी के साथ हम मिलेंगे अगली वीडियो में बहनों, तब तक के लिए नमस्कार।